घर में छिपकली आ जाती है, इनको देखने में अजीब सा तो लगता ही है, साथ ही हमें डर भी लगता रहता है कहीं ये हमारे ऊपर ना गिर जाएं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा घरेलू नुस्खा जिसका इस्तेमाल करने के बाद छिपकली आपके घर में बिल्कुल नहीं दिखेगी। तो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब मस्त होंगे, बेस्ट होंगे, लल्लन टाप होंगे। तो क्या है वो घरेलू नुस्खा, इसको हम बनाएंगे कैसे, इसका हम यूज़ कैसे करेंगे, आइए वीडियो में आगे हम देख लेते हैं। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब नमक। जी हाँ दोस्तों, वही नमक जिसका इस्तेमाल आप अपने खाने में करते हैं। उसके बाद आपको लेना है प्याज। पूरा एक प्याज की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल इसका आधा टुकड़ा प्याज लेना है। छिलके हटाकर हम इसे ग्रेट कर लेंगे, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना लें। तो मैंने यहाँ पर इसे ग्रेट कर लिया है, एक चम्मच के करीब ये ग्रेट किया हुआ प्याज डाल देंगे। अब आपको लेना है लहसुन। लहसुन भी आपको पूरा नहीं लेना है, सिर्फ इससे एक या दो लहसुन की कलियां लेनी है और इसको लहसुन के साथ ही आप इसे अच्छे से ग्रेट कर लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने लहसुन के साथ ही इसको ग्रेट कर लिया है, ये भी हम इसी के अंदर डाल देंगे। अब आपको इसके अंदर डालना है एक गिलास के करीब पानी। उसके बाद इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे पता चले मेरी वीडियो कहाँ तक पहुँची है। जैसे आप इसे मिक्स करेंगे तो इससे जो है प्याज और जो इसमें हमने लहसुन डाला है उसकी बहुत ही तेज़ स्मेल आती है और वही स्मेल जो है छिपकली को भगाने के काम आती है। ये देख सकते हैं इसमें ना लहसुन का जो छिलका ऊपर ऊपर है, इसे हम किसी भी स्प्रे बॉटल में डालेंगे तो शायद प्रॉब्लम हो, अच्छे से ना निकल पाए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको छान कर अलग कर लेंगे। यहाँ पर हमने छान को इसको अलग कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इसको किसी भी स्प्रे बॉटल में भर लेना है और जहाँ पर भी आपको लगता है कि छिपकली बहुत ज़्यादा आती है वहाँ पर आप इसका स्प्रे कर दें। अगर कोशिश हो तो आप छिपकली की स्किन पे इसका स्प्रे करें। ये तो रहा पहला तरीका। दूसरे तरीके में आपको क्या करना है, एक बर्तन में हम एक या डेढ़ गिलास के करीब ले लेंगे गुनगुना पानी, या फिर जितना आपको बनाना है उस हिसाब से पानी ले लें। उसके बाद आपको इसके अंदर डालना है ये डिटॉल। अगर आपके पास ये लिक्विड है तो एक ढक्कन के करीब इसके अंदर डाल दें। लिक्विड नहीं है तो आप साबुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन साबुन को आप इसके अंदर ग्रेट करके डालें जिससे कि जल्दी से डिज़ोल्व हो जाए। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद जैसे अक्सर कभी होता है छिपकली जो है फर्श पे भी चलती है, तो आप क्या करें, यही पानी को आप जिससे पोछा लगाते हैं उसमें भी डाल दें, या फिर आप क्या करें, जैसे किचन के फर्श पे अगर कभी-कभी चलती है तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा कॉटन लेना है और इसके अंदर डिप करके इसको हल्का सा निचोड़ कर हम इसको जैसे कि गैस के नीचे फर्श पे जहाँ पे भी आपको लगता है आप इसको रख दें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने गैस के नीचे ऐसे रख दिया है, जिससे कि कभी-कभी लगता है कि छिपकली हमारे किचन के रैक पे भी चल रही है, तो उसके लिए इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का ये घरेलू नुस्खा है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करेगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करेगा।
जाते जाते एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा। मेरे चैनल पे आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you दोस्तों।